हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Gajar ka halwa और साथ में दानेदार mawa कैसे बनाएं वह भी बताऊंगी। कई बार होता क्या है, हम हलवे में मावे को डाल देते हैं, वह पिघल जाता है। जैसा Gajar ka halwa शादियों में होता है या हलवाई लोग बनाते हैं वैसा नहीं बन पाता। मैं आपको बताऊंगी कि दूध में ऐसा क्या डालें जिससे हमारा mawa दानेदार बने। चलिए शुरू करते हैं बनाना। मैंने यहाँ पर दो किलो गाजर ली है। आप जब भी हलवा बनाने के लिए मार्केट से गाजर खरीदें, गाजर पतली हो और रेड कलर की हो। गाजर जितनी भी मोटी होगी उसमें उतना ही वाइट वाला पार्ट ज़्यादा होगा, जिससे हमारे हलवे का कलर अच्छा नहीं आएगा। इस तरह से सभी गाजरों का छिलका उतार देना है। छिलका उतारने के बाद मैंने सभी गाजरों को अच्छे से धो लिया है। अब हम गाजरों को कद्दूकस करेंगे। मैं यहाँ पर गाजरों को ग्रेट करने के लिए ग्रेटर की मोटी साइड का यूज़ कर रही हूँ। इससे हमारा हलवा जल्दी गलेगा नहीं और खिला खिला बनेगा। इस तरह से मैंने सभी गाजरों को कद्दूकस कर लिया है। आपने हलवा बनाने के लिए मोटी कढ़ाई का यूज़ करना है ताकि हलवा जले ना। हमने सभी गाजरों को कढ़ाई में डाल देना है। गाजरों को कढ़ाई में डालने के बाद इन्हें हिलाना है और इसमें और कुछ भी ऐड नहीं करना। देखिए गाजरों ने पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। इस तरह से हमने गाजरों को सात से आठ मिनट तक और पकाना है। देखिए यहाँ पर गाजरों का सारा पानी जल गया है और पानी जलने के बाद गाजरों का हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। अब इस स्टेज पर गाजरों में डालेंगे चीनी। मैं यहाँ पर दो किलो गाजरों में 300 ग्राम चीनी डाल रही हूँ। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप और भी डाल सकते हैं। चीनी डालने के पाँच मिनट बाद चीनी अच्छे से पिघल गई है और उसने पानी छोड़ दिया है। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हमने गाजरों को उस समय तक पकाना है जब तक यह पानी ऑलमोस्ट ख़त्म ना हो जाए। अब गैस की दूसरी तरफ एक कढ़ाई लेंगे और उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी गर्म होने के बाद उसमें काजू और बादाम डाल देंगे और उन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट को रोस्ट करने के बाद उन्हें कट करना बहुत आसान हो जाता है। हल्का सा रोस्ट होने के बाद इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। दूसरी तरफ हमारा गाजरों का पानी लगभग ख़त्म हो गया है। इस स्टेज पर मैं थोड़ी सी गाजरें प्लेट में डालकर आपको दिखाऊंगी कि हमारी गाजरें कितनी अच्छे से पकी हैं। देखिए गाजर की शेप वही है पर वह अंदर से पूरी तरह से पक गई है और सॉफ्ट हो गई है। अब इस स्टेज पर गाजरों में डालेंगे दो चम्मच घी और घी डालने के बाद दस मिनट तक और पकाएंगे। मैं गाजरों को मीडियम टू हाई फ्लेम पर पका रही हूँ। देखिए घी डालने के बाद गाजरों में कितनी अच्छी शाइन आ गई है। और इस स्टेज पर डालेंगे रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट। मैंने किशमिश को रोस्ट नहीं किया है, वह जहाँ पर हलवे के साथ ही पक जाएगी। और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हलवे को दो मिनट तक और पकाएंगे। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम mawa लिया है। इस स्टेज पर मावे को गाजर के हलवे में डालेंगे। हमने मावे को गाजर के हलवे में थोड़ा सा हाथों से मैश कर कर डालना है।
अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से करेंगे मिक्स और मिक्स करने के बाद गैस को बंद कर देंगे। Gajar ka halwa बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, यह बहुत ही आसान है। बस इसमें थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, पर इसका टेस्ट भी लाजवाब होता है। थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। देखिए हमारा हलवा कितना दानेदार बना है, जैसा शादियों में होता है। आप इसे दस दिनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। सर्दियों में तो Gajar ka halwa सभी को खाना पसंद है। जब भी आपका मन करे चाय के साथ खाना खाने के बाद आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। इस तरह से आप गाजर के हलवे को किसी भी बर्तन में डालकर स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे खा लीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दानेदार मावे की रेसिपी, जिसका यूज़ Gajar ka halwa बनाने के लिए किया जाता है। मैंने जहाँ पर एक लीटर दूध लिया है, मैंने जहाँ पर भैंस का फुल फैट दूध लिया है। दूध डालने के बाद इसमें एक उबाल आने देना है। दूध में एक उबाल आने के बाद दूध को लगातार हिलाते रहें ताकि यह कढ़ाई के नीचे ना लगे। दूध से mawa बनाने के लिए मेहनत तो ज़्यादा लगती है, पर मार्केट से mawa खरीदने से अच्छा है कि आप इसे घर पर बनाएं। मार्केट में mawa काफ़ी सारे केमिकल डालकर तैयार किया जाता है ताकि उसकी क्वांटिटी बढ़ जाए। देखिए हमारा दूध कैसे उबल रहा है और इसकी क्वांटिटी पहले से कम हो गई है। इस स्टेज पर दूध को लगातार हिलाते रहें। इस स्टेज पर दूध जल्दी नीचे लग जाता है। देखिए दूध पहले से आधी मात्रा में रह गया है। अब हम दूध में डालेंगे तीन चार ड्रॉप नींबू का रस। हमने नींबू का रस एक साथ नहीं डालना, इसे धीरे धीरे डालना है। नींबू का रस दूध में डालने के बाद दूध को दो से तीन मिनट तक पकाना है, ताकि मैंने जो नींबू का रस डाला है वह दूध के साथ मिलने के बाद दूध के छोटे छोटे दाने बना दे। अगर हम एक साथ सारा नींबू का रस डाल देंगे तो हमारा दूध फट जाएगा और दानेदार mawa बनाने की जगह पर पनीर बन जाएगा। इसलिए आप ध्यान रखें, आपने धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा नींबू का रस डालना है। अब मैं फिर नींबू के रस की तीन चार ड्रॉप दूध में डालूंगी और फिर दूध को पकाएंगे। यह सारा प्रोसेस तीन से चार बार होगा। नींबू के रस की ड्रॉप डालेंगे और दूध को पकाएंगे। देखिए नींबू का रस डालने के साथ साथ हमारा दूध भी गाढ़ा हो रहा है। अब दूध में हल्के हल्के दाने बन गए हैं। इसके बाद हमने नींबू का रस और नहीं डालना। अब हम दूध को लगातार पकाते रहेंगे। गैस की फ्लेम हाई है। देखिए दस मिनट बाद दूध कितना गाढ़ा हो गया है। दूध को लगातार हिलाते रहेंगे ताकि वह नीचे ना लगे और साइडों में जो दूध लगेगा उसे भी निकालते रहेंगे। पाँच मिनट और पकाने के बाद हमारा mawa तैयार है। देखिए हमारा mawa कितना अच्छा और दानेदार बना है। आप भी इस तरह से अपने घर में mawa बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.